हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपकी यूट्यूब चैनल Talent Pur में। दोस्तों RRB JE first shift, second shift और थर्ड शिफ्ट का एग्जाम हो चुका है, लेकिन अभी मेरे पास दोस्तों FIRST SHIFT के जो आपके क्वेश्चंस आए हैं वो क्वेश्चंस मेरे पास जो एक्चुअल क्वेश्चन है, जिसमें कोई भी फेक क्वेश्चन आपको नहीं मैं इस वीडियो में दूंगा। तो FIRST SHIFT के कुछ क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में दिखाए हैं दोस्तों और आपको बता रहा हूँ। तो इस प्रकार से दोस्तों जो जो शिफ्ट के मुझे क्वेश्चन मिलते जाएंगे मैं उनका एनालिसिस भी डालता जाऊँगा। तो चैनल से जुड़े रहिए। जो सब्सक्राइबर पहले से हैं उनके लिए तो ठीक है, लेकिन जो पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ आपको टाइम पर मिल सकें। और दोस्तों इसमें FIRST SHIFT 22 मई का जो एग्ज़ाम है उसके क्वेश्चन दिए गए हैं। और दोस्तों आज क्या हुआ, कुछ सेंटर्स पे क्या हुआ, एग्ज़ाम कैंसिल भी करा दिया गया क्योंकि वहाँ पर टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई थी, किसी के क्वेश्चन लोड नहीं हो रहे थे, कुछ और अलग अलग प्रॉब्लम आ रही थी, किसी का एरर हो रहा था, टाइम से पहले सबमिट हो गया, तो कुछ सेंटर पे एग्ज़ाम भी कैंसिल करा दिया गया है। तो दोस्तों जो आपके क्वेश्चन आए उसमें पेपर का लेवल अगर देखा जाए तो पेपर इजी था, इजी टू मॉडरेट कह सकते हैं आप, टफ नहीं था पेपर, यानी कि जो कट ऑफ भी आएगी वो हाई रहेगी जहाँ तक है, क्योंकि आज तीनों शिफ्ट की अगर बात करते हैं तो पेपर में क्वेश्चन सारे वही थे जो पहले आते रहते हैं, क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन थे, नए क्वेश्चन बहुत ही कम थे। अब ये देख, देख सकते हैं हम, जैसे कि ये क्वेश्चन आया है, हिस्ट्री से क्वेश्चन है, किसने अपनी राजधानी फतेहपुर सीकरी को बनाया? तो फतेहपुर सीकरी की स्थापना दोस्तों अकबर ने की थी और इसी ने अपनी राजधानी फतेहपुर सीकरी को क्या किया था, स्थापित किया था। फिर दोस्तों एक केमिस्ट्री का क्वेश्चन, हाँ अब साइंस की दोस्तों बात करते हैं, जनरल साइंस की। तो जनरल साइंस में दोस्तों केमिस्ट्री से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं इस बार, केमिस्ट्री से आपके क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए हैं और ये बेसिक केमिस्ट्री से ज़्यादा क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। ये लिखा है C two H six O का क्या नाम है। अब यहाँ पर दोस्तों इन्होंने घुमा दिया है, actually C two H six O को आप देखेंगे तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं C two H five O H. तो देखिए सी टू एच फाइव और ये सिक्स हो गया, तो टोटल सिक्स हो गया। और ओ एच दोस्तों क्या हो गया, ओ एच जो ग्रुप होता है वो एल्कोहल ग्रुप का होता है, तो दो सी है तो एक सी होता है तो मिथाइल, दो सी है तो इथाइल, तो क्या हो जाएगा दोस्तों इथाइल एल्कोहल। क्या होगा ये, इथाइल एल्कोहल। तो C two H six O का नाम हो गया इथाइल एल्कोहल या एथेनॉल। फिर है दोस्तों ओडिसी नृत्य किस राज्य से संबंधित है, तो वो उड़ीसा से, नाम से यह समझ में आ रहा है। फिर एक क्वेश्चन दोस्तों है, मलेरिया के वायरस की खोज किसने की थी, तो वो की थी डॉक्टर रोनाल्ड रॉस ने। किसने की थी दोस्तों, डॉक्टर रोनाल्ड रॉस ने। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। एक क्वेश्चन दोस्तों में ऐसा आया कि कौन सा व्यक्ति, कौन व्यक्ति, कौन से राष्ट्रपति दो बार राष्ट्रपति बने या काफ़ी लंबे समय तक राष्ट्रपति बने, इसमें कन्फ्यूजन है, लेकिन क्वेश्चन इसी प्रकार से था कि किसका कार्यकाल ज़्यादा रहा, तो वो दोस्तों थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। लगभग बारह साल इनका क्या रहा था दोस्तों, कार्यकाल रहा था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। फिर दोस्तों आया बास्केटबॉल और बैडमिंटन में खिलाड़ी कितने थे, तो बास्केटबॉल में पाँच और बैडमिंटन में दोस्तों या तो एक होता है या दो होता है, वो जैसा भी ऑप्शन होगा उस आपको उस हिसाब से आपको आंसर देना होगा।
फिर क्वेश्चन है दोस्तों कि जो हम खाना खाते हैं उससे किस किसमें नापा जाता है? तो दोस्तों आपको पता होगा कि बोलते हैं जैसे मैंने बर्गर खाया तो बर्गर से मुझे 200 कैलोरीज ऊर्जा मिल गई और कुछ और चीज़ खाई तो ऐसे उसमें दिख रहा था ना कि कितनी कैलोरी ऊर्जा हमें उससे मिल रही है। तो जो हम खाना खा रहे हैं वो किस चीज़ में नापते हैं दोस्तों? ऑप्शन था किलोग्राम, ग्राम, कैलोरी। तो क्या था उसका आंसर, क्या हो जाएगा दोस्तों? उसका आंसर हो जाएगा कैलोरी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कृष्णा नदी पर बाँध कौन सा बना है? तो हीराकुंड बाँध दिया था, उसमें दो चार बांधों के नाम दिए गए थे। तो इसमें आंसर आपका था नागार्जुन सागर। नागार्जुन सागर बाँध है जो कृष्णा नदी पर क्या है दोस्तों, बना हुआ है। अगला क्वेश्चन ये था दोस्तों कि साइकिल चलाने पर जब ब्रेक लगाते हैं तो गाड़ी रुक जाती है, साइकिल रुक जाती है, तो उसमें कौन सा बल कार्य करता है? दोस्तों ये फ्रिक्शन के कारण रुक जाती है, घर्षण बल कार्य करता है ब्रेक लगाने पर। फिर क्वेश्चन था आपका एशियाई खेलों से क्वेश्चन पूछा गया कि एशियाई खेल कहाँ खेले गए पहले, तो वो दिल्ली में उन्नीस सौ इक्यावन में खेले गए थे दोस्तों। अगला क्वेश्चन था कि हाल ही में किस देश ने माउंट एवरेस्ट की हाइट नापने के लिए अपनी टीम भेजी? तो दोस्तों वो नेपाल, नेपाल कंट्री है, नेपाल ने अपनी टीम भेजी है माउंट एवरेस्ट की लंबाई नापने के लिए, ऊंचाई नापने के लिए। फिर एक क्वेश्चन था बादलों की गड़गड़ाहट का कारण क्या है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा बादलों का तापमान में अंतर। होता क्या है दोस्तों, दो टाइप के बादल होते हैं, एक गर्म बादल, एक ठंडे बादल। तो दोनों बादलों के तापमान में क्या होता है, काफ़ी अंतर होता है। होता क्या है, जैसे मान लीजिए जहाँ तापमान अधिक है, सूर्य से सीधे संपर्क में जो बादल होते हैं पहले होते हैं, उसके पास में होते हैं सूर्य के ज़्यादा, जो सफ़ेद बादल जिसको कह सकते हैं दोस्तों, जो सफ़ेद बादल होते हैं उनका तापमान काफ़ी ज़्यादा होता है। फिर अगर कहीं हवा चलती है और हवा से साथ जो पानी वाले बादल हैं जिनका तापमान कम होता है, हाई टेम्परेचर और ये है लो टेम्परेचर वाले, इनका तापमान कम होता है। जब ये इनके संपर्क में आ जाते हैं तो अचानक से क्या निकलती है दोस्तों, ऊर्जा निकलती है। जैसे कि आप मानिए गर्म तवा है, एकदम गर्म तवा है, उसमें हम पानी की बूंदें डाल देंगे दोस्तों तो छन्ने की आवाज़ आती है। ये आवाज़ कैसी है, ये ऊर्जा के कारण आवाज़ निकलती है, ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। तो वही कारण है दोस्तों कि जब दो विभिन्न तापमान वाले बादल एक दूसरे के संपर्क में आ जाते हैं तो क्या होती है, ऊर्जा निकलती है, और ये ऊर्जा बिजली की चमक के रूप में भी दिखाई देती है और ये गरजती भी है। और दोस्तों इससे एक क्वेश्चन और बनता है कि बादल, बिजली हमें चमकती हुई पहले दिखाई देती है और जबकि बादलों की गड़गड़ाहट बाद में। तो दोस्तों प्रकाश की चाल तेज होती है ध्वनि की चाल से, इसलिए हमें चमक पहले दिखाई देती है और जो गड़गड़ाहट है वो थोड़ी बाद में सुनाई देती है। लेकिन जब ये होते किस लिए हैं, ये होते हैं ताप में अंतर के कारण बादलों के, कि एकदम से गर्म तापमान वाला बादल ठंडे तापमान वाले बादल से संपर्क में आ जाता है। फिर क्वेश्चन था दोस्तों सोनार का फुल फॉर्म क्या था? तो सोनार में एस ओ बनता है साउंड, एन से होता है नेविगेशन, और फिर ए से है एंड रैंगिंग। तो sound navigation and ranging sonar का फुल फॉर्म है। फिर क्वेश्चन था आधुनिक मानव का नाम क्या है? तो होमोसेपियंस सेपियंस। अब दोस्तों एक क्वेश्चन था विटामिन सी सबसे ज़्यादा किसमें पाया जाता है? तो वैसे तो दोस्तों ये आंवले में पाया जाता है, लेकिन आंवला ऑप्शन में नहीं था, तो आपका आंसर हो जाएगा नींबू, जो उसमें ऑप्शन में था। ठीक है दोस्तों। फिर एक क्वेश्चन था कठोर धातु कौन सी है सबसे कठोर धातु? तो कार्बाइड इसमें ऑप्शन में था, तो कार्बाइड सबसे कठोर धातु दोस्तों, टंगस्टन कार्बाइड स्पेशली।
फिर मैथ में देखते हैं, रीजनिंग में देखते हैं, तो मैथ में दोस्तों प्रॉफिट एंड लॉस से दो क्वेश्चन पूछे गए थे, रीजनिंग में डायरेक्शन से तीन क्वेश्चन थे, वेन डायग्राम से एक क्वेश्चन था, ट्रायंगल काउंटिंग से क्वेश्चन पूछे गए थे दो क्वेश्चन, पॉलिटी से दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा गया था संविधान से, भूगोल से एक क्वेश्चन था, और जो आपका करंट अफेयर्स है वो काफ़ी कम आई थी दोस्तों। करंट अफेयर्स का उतना ज़्यादा इसमें वेटेज नहीं था अपने एग्जाम में। जो ट्रेडिशनल जीके जिसको कहते हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इधर ही से क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। और जो क्वेश्चन साइंस के ही पूछे गए तो वो भी सारे रिपीटेड क्वेश्चन ही थे दोस्तों, नया क्वेश्चन बहुत ही कम देखने को मिला है। और मैथ में दोस्तों इसमें ट्रिग्नोमेट्री से भी दो क्वेश्चन आए थे, दो क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री से भी आए थे, और समय तथा कार से, कार तथा समय, कार तथा समय से भी क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। ठीक है दोस्तों, तो ये तो हो गया आपका एनालिसिस FIRST SHIFT का। अगर आपको वीडियो पसंद आया दोस्तों तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाले सारे एग्जाम्स में आपको जो एग्जैक्ट क्वेश्चन आए हैं उनके बारे में जानकारी मिल सके और अपना एग्जाम आप भी अच्छे से दे सकें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।